हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy, let's crack UPSC CSE Hindi and this is your friend Chanchal Kumar Sharma. Bharat के संविधान और राज व्यवस्था की हमारी इस सीरीज में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और भारत के संविधान के भाग 6 की इस समय हमारा जो ये टॉपिक चल रहा है, इसका आज के इस सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे राज्य की विधायिका के बारे में। कल हमारा राज्य की कार्यपालिका कंप्लीट हो गया था, राज्य के राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद, इन पर हम लोग चर्चा कर चुके हैं। तो आज के सेशन में राज्य की विधायिका को हम लोग शुरू करेंगे। राज्य के विधानमंडल में सामान्यतः आपने देखा होगा प्रत्येक राज्य में एक विधानसभा होती है और वो कंपलसरी है, परंतु कुछ राज्यों में विधानसभा के साथ साथ एक उच्च सदन भी पाया जाता है और उसे हम लोग विधान परिषद के नाम से जानते हैं। जी हाँ, विधान परिषद जो भारत के वर्तमान में 6 राज्यों में आपको दिखाई देगी। यदि किसी राज्य में विधान परिषद है तो वो उसे कभी भी हटवा सकता है, या किसी राज्य में विधान परिषद नहीं है तो वो उसे किसी भी समय एक प्रस्ताव पारित करके संसद के द्वारा अपने यहाँ सृजित करवा सकता है। लेकिन विधान परिषद किस प्रक्रिया से किसी राज्य में लाई जा सकती है और किस प्रक्रिया से किसी राज्य से हटाई जा सकती है, ये भी हम देखेंगे। और हम देखेंगे कि विधानसभा और विधान परिषद की संरचना कैसी होती है, इसका गठन कैसे होता है, ये दोनों सदन के सदस्यों के लिए योग्यता क्या चाहिए सदस्य बनने के लिए, मतलब अर्हताएं, क्वालिफिकेशंस, और कैसे कोई व्यक्ति इन दोनों सदन के सदस्यों से हट सकता है, उसे सदस्यता से बर्खास्त किया जा सकता है, इनका निर्वाचन कैसे होता है। बहुत कुछ, बहुत कुछ है जो इस पूरे टॉपिक में आप लोगों से मुझे डिस्कस करना है। वैसे तो एक चीज आपको क्लियर है, ठीक है, एक चीज आपको क्लियर होनी चाहिए कि विधानसभा राज्य का निम्न सदन होता है, अस्थायी सदन होता है, तो ये एक प्रकार से लोकसभा की तरह होता है। वहीं अगर हम राज्यसभा की बात करें, ठीक है, तो राज्यसभा की तरह आपको राज्यों में विधान परिषद दिखाई देगा। जैसे राज्यसभा एक स्थायी सदन है, वैसे ही विधान परिषद भी एक स्थायी सदन है और ये राज्य का उच्च सदन होता है, जैसे राज्यसभा संसद का उच्च सदन है, ठीक है। तो इसी को हम लोग डिस्कस करेंगे, पूरे सेशन को लास्ट तक देखिएगा। विधानसभा, विधान परिषद, संरचना, गठन, निर्वाचन, बहुत कुछ जो है यहाँ से हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं आज के सेशन को। अनअकैडमी आपको पता है कि इस समय इंडिया का सबसे बड़ा ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है और आप में से कोई भी अगर मेरे साथ और इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स के साथ अपनी यूपीएससी सीएसई की पूरी की पूरी कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहे तो आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले लें। और अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए इस समय आपके पास सबसे बड़ा ऑप्शन दिया गया है। अभी आपको अनअकैडमी जो सब्सक्रिप्शन मिल रहा है वो जिस अमाउंट में मिल रहा है वो अभी बढ़ने वाला है, प्राइस हाइक होने वाला है। आप जल्दी से जल्दी इसी अमाउंट में अगर सब्सक्रिप्शन लेना चाहें तो CKLIVE मेरा रेफरल कोड अप्लाई करके जल्द से जल्द अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। जैसे ही आप ये कोड अप्लाई करेंगे आपको वहां 10% का डिस्काउंट मिलेगा, मतलब 10% आपका जो पैसा है वो कम हो जाएगा। और आपको अनअकैडमी की तरफ से notes, test series, GS, optional सब कुछ मिलेगा। आप इस कोड को अप्लाई करके नॉर्मल सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, आइकॉनिक भी ले सकते हैं। 1 साल, 1.5 साल, 2 साल, 3 साल, कोई सा भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। लेकिन अभी अभी आप जितनी जल्दी ले सकें तो लें, क्योंकि ये अमाउंट अब बढ़ने वाला है। 20% तक लगभग ये अमाउंट बढ़ सकता है, तो आपको ज्यादा पे करना पड़ेगा बाद में। और एक और ऑफर है कि अगर जो बच्चे 2 साल या उससे ज्यादा का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उनको अनअकैडमी दे रहा है 1 साल का फ्री सब्सक्रिप्शन, 1 साल का फ्री एक्सटेंशन, मतलब 2 साल के सब्सक्रिप्शन के साथ 1 साल का सब्सक्रिप्शन पूरी तरह फ्री मिलेगा। CK live referral code use करिए, क्योंकि ये ऑफर का आज लास्ट डे है। आज 25 मई है और ये ऑफर आज रात को 12 बजे खत्म हो जाएगा। तो अगर आप इस ऑफर का फायदा उठाना चाहते हैं तो रात को 12 बजे से पहले आप अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और जो बच्चे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने वाले हैं, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन वालों को एक्स्ट्रा जो मिलेगा 7,500 रुपए की 10 प्रीलिम्स की बुकलेट्स, जो आपके प्रीलिम्स की प्रिपरेशन में आपको काफी हेल्प करेगी। तो इस रेफरल कोड को यूज करके, इसमें PYQs भी है पिछले कई सालों के, तो आप ये आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन वालों के लिए एक्स्ट्रा फैसिलिटी। फिर अनअकैडमी का कॉम्बैट जो 29 तारीख को होगा, इसमें आप फ्री में पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस कोड को अप्लाई करके। या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन जिन बच्चों को एक पर्सनल कोच चाहिए, जिन्हें डेली आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी है, किसी के साथ 1-on-1 interaction, mentorship चाहिए, तो वो इस रेफरल कोड CK live को अप्लाई करके और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं और लोन भी ले सकते हैं। एक अच्छी बात यह है कि अगर आप एक साथ पैसा सारा नहीं दे सकते तो 12 महीने की किश्तों में दें, EMI में दें सारा पैसा लोन लेके अनअकैडमी की, और आप लोन टीम को ये रेफरल कोड बताएं, इससे आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, तो अध्याय 33 हम बात करेंगे आज, अध्याय 33 33।
अध्याय 33 जो है वो है राज्य विधानमंडल। आप सभी को पता है कि जैसे केंद्र में एक विधायिका है, वैसे ही राज्य में भी एक विधायिका है और राज्य विधायिका को हम राज्य विधानमंडल के नाम से जानते हैं। आमतौर पर आपको पता है कि भारत में प्रत्येक राज्य में एक विधानसभा है, है ना। तो विधानसभा तो हर राज्य में आपको दिखाई देगी, परंतु विधानसभा के साथ साथ आपको किसी किसी राज्यों में, जैसे भारत में 6 राज्य हैं, आप देखो बिहार, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश, इन 6 राज्यों में भारत में विधान परिषद भी है। तो ऐसा नहीं है कि बाकी राज्य नहीं ला सकते, बाकी राज्य भी अपने यहाँ विधान परिषद ला सकते हैं। जैसे अभी आपने देखा होगा हाल ही में वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल ने अपने राज्य की विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया है और अगर संसद ने उसके प्रस्ताव को मान लिया तो फिर पश्चिम बंगाल भारत में 7वां राज्य हो जाएगा जहां विधान परिषद होगी। अभी तो पश्चिम बंगाल ने ही पारित किया है, ठीक है, अभी तो पश्चिम बंगाल ने ही पारित किया है, अभी संसद ने नहीं किया है। अगर संसद भी साधारण बहुमत से पारित कर दे तो फिर पश्चिम बंगाल में भी एक विधान परिषद आपको दिखाई देगी। समझ गए? तो विधान परिषद को कैसे लाया जा सकता है, हटाया जा सकता है, वो तो मैं आपको बताऊंगा। राज्य विधानमंडल, राज्य की राजनीतिक व्यवस्था में राज्य विधानमंडल की केंद्रीय और प्रभावी भूमिका होती है। हम हमेशा से बोलते हैं ना कि सरकार के 3 अंग होते हैं, सरकार के 3 अंग होते हैं कि कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका। तो हमने जो अभी पढ़ा था ना वो था राज्य की कार्यपालिका, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, मंत्रिपरिषद। ये है राज्य की विधायिका। तो इससे आप समझ जाओगे कि इसका मेन काम क्या है। राज्य विधानमंडल का मेन काम है राज्य के लिए कानून बनाना। और कानून बनाना तो किस पर, राज्य विधायिका किन किन मामलों में कानून बना सकती है, तो ये मैं आपको केंद्र राज्य संबंध में बता चुका हूं कि एक तो राज्य सूची, कितने विषय हैं राज्य सूची में? राज्य सूची में वर्तमान में 59 विषय हैं। और एक समवर्ती सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची के विषयों पर, समवर्ती में 52 विषय हैं। इन मामलों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य की विधायिका को होता है। तो राज्य विधानमंडल इस तरीके से अपने आप में एक शक्तिशाली अंग है। और राज्य की अगर राजनीतिक व्यवस्था को देखा जाए तो कोई संदेह नहीं है कि इसकी एक अपनी महत्वपूर्ण और प्रभावी भूमिका होती है। अगर राज्य का विधानमंडल नहीं होगा यदि राज्य का विधानमंडल नहीं होगा तो राज्य के लिए कानून कौन बनाएगा? इसीलिए इसका अपना रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। कहाँ मिलेगा इसका पता पता है आपको, इसका एड्रेस? चलिए मैं आपको इसका एड्रेस बताता हूं। इसका करेक्ट एड्रेस है भारत के संविधान का भाग 6 राज्य और अनुच्छेद 168 से 212, ठीक है, 168 से 212 तक भारत में राज्य की विधायिका से जुड़े हुए प्रावधान आपको मिलेंगे। 212, 213 में फिर आपको पता है कि राज्यपाल का अध्यादेश है और 214 में फिर आ जाएगा हाई कोर्ट, है ना। 213 में आपने पढ़ा होगा ना राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति, और 214 में भारत के राज्यों में हाई कोर्ट से जुड़े हुए प्रावधान मिलेंगे आपको। तो 168, 212 में क्या है, राज्य के विधानमंडल का संगठन, गठन, कार्यकाल, अधिकारी, प्रक्रिया, विशेष अधिकार और शक्तियां। जो जो आपने संसद के बारे में पढ़ा था ना कि संसद का निर्वाचन, संसद के दोनों सदनों का गठन, संसद में विधायी प्रक्रिया, संसद के सदस्यों के विशेष अधिकार, संसद का कार्य, दोनों सदनों का कार्यकाल, संसद के अधिकारी जैसे लोकसभा में अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा में सभापति, उपसभापति, वैसे ही 168 से 212 में ये सारे प्रावधान रिपीट हुए हैं राज्य की विधायिका के लिए। ओके, यद्यपि ये सभी संसद के अनुरूप है, देखो ये बात आपको मैंने अभी बताई, ये संसद के प्रावधानों की तरह ही है, लेकिन यहां पर आपको कुछ विभेद मिलेगा, कुछ जो है अंतर मिलेगा। क्या अंतर है? काफी सारे। जैसे आपको पता है कि राज्यसभा को कभी भी खत्म नहीं किया जा सकता, राज्यसभा एक चिरस्थायी सदन है। वहीं अगर मैं विधान परिषद की बात करूं तो विधान परिषद उतना स्थायी नहीं है। विधान परिषद जो है वो नश्वर है, उसे कभी भी हटाया जा सकता है या लाया जा सकता है। तो ऐसे कई सारे प्रावधान हैं जो संसद में और विधायिका आपको राज्य विधानमंडल में अलग मिलेंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं राज्य के विधानमंडल के गठन के बारे में। राज्य विधानमंडल के गठन की जहां तक बात है तो इसमें भारत में कोई एकरूपता नहीं है। क्यों नहीं है भाई? 28 राज्य हैं और 28 में से 22 राज्यों में एक सदन है, 28 में से 22 राज्यों में मात्र विधानसभा है और 6 राज्यों में 2 सदन है, विधानसभा के साथ विधान परिषद भी है। तो ये चीज आपको समझ में आ जाएगी कि भारत में सभी राज्यों में विधानमंडल का गठन एक जैसा नहीं है, कहीं 2 सदन है तो कहीं एक सदन है।
ठीक है, अधिकतर राज्यों में तो एक सदनीय व्यवस्था है। अगर आप भारत के उन 6 राज्यों को छोड़कर किसी और राज्य में रहते हैं तो आपके यहाँ पर एक सदन है, और कुछ राज्यों में, 6 राज्यों में 2 सदन भी आपको मिल जाएंगे। वर्तमान में केवल 6 राज्यों में 2 सदन है। जो मैंने आपको बताया कि पहले 7 थे, जम्मू कश्मीर में भी एक विधान परिषद थी, पर जम्मू कश्मीर की विधान परिषद अब अस्तित्व में नहीं है। तो वर्तमान में हमारे पास 6 राज्य हैं जो मैंने अभी आपको बताए। एक तो आंध्र प्रदेश हो गया, याद रखना इनको, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र और कर्नाटक। वैसे बेसिकली इस सीरीज को, इस सेशन को देखने वाले जो मैक्सिमम आप में से बच्चे हैं वो इन्हीं में से किसी राज्य के हैं। कुछ हैं जो एमपी के, राजस्थान के, ठीक है, गुजरात के हो सकते हैं, पर आमतौर पर यूपी, बिहार, ठीक है, महाराष्ट्र से काफी लोग हैं आप में से। तो ये 6 राज्यों में विधान परिषद है। जम्मू कश्मीर विधान परिषद को 2019 में एक कानून जो पास हुआ था, जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम, आपको पता होगा, इस कानून के द्वारा जम्मू कश्मीर के राज्य का जो दर्जा है वो समाप्त कर दिया। जम्मू कश्मीर को भारत में आपने देखा होगा कि 2 केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया, एक जम्मू और कश्मीर जिसकी अपनी एक विधानसभा है और एक लद्दाख जिसकी विधानसभा नहीं है, लेकिन दोनों केंद्र शासित प्रदेश है। वर्तमान में जम्मू कश्मीर का यही जो है स्टेटस है। आगे जाके हमें पता नहीं कि जम्मू कश्मीर को फिर से एक पूर्ण राज्य सरकार कभी बना दे, पर वर्तमान की हालत तो यही है। फिर इसके अलावा भी भारत में समय समय पर कई राज्यों ने कोशिश की है अपने यहाँ विधान परिषद को लाने की, पर वहां है नहीं। जैसे तमिलनाडु विधान परिषद अधिनियम 2010 ये लागू ही नहीं हुआ। अगर ये लागू होता तो आपको तमिलनाडु में भी एक विधान परिषद दिखाई देती। आपको पता होना चाहिए कि भारत के किन किन राज्यों ने विधान परिषद को लाने की कोशिश और की है। तो तमिलनाडु में जो अधिनियम ये पारित हुआ था 2010 में, ये लागू नहीं हुआ। आंध्र प्रदेश में विधान परिषद की स्थापना आंध्र प्रदेश विधान परिषद अधिनियम 2005 के द्वारा की गई है। इसके अलावा भारत का एक राज्य जो शायद आपको नहीं पता हो, वहां भी विधान परिषद के बारे में प्रावधान किया गया है, लेकिन अभी वहां है नहीं क्योंकि ऐसी कोई घोषणा जारी ही नहीं हुई है, और वो राज्य है मध्य प्रदेश। क्या आप जानते हैं 1956 में जो भारत के संविधान में 7वां संविधान संशोधन हुआ, 7वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा मध्य प्रदेश के लिए भी मध्य प्रदेश के लिए भी एक विधान परिषद की स्थापना का उपबंध किया गया था। मध्य प्रदेश में है नहीं, मैं आपको वही कह रहा हूं, थोड़ा सा कंफ्यूज मत होना। मध्य प्रदेश में वर्तमान में विधान परिषद नहीं है, लेकिन 1956 में लाने की कोशिश की गई थी, प्रावधान भी किया गया था, लेकिन इस संबंध में राष्ट्रपति द्वारा एक अधिसूचना जारी की जानी थी। आप सोचेंगे कि एक बड़ी आश्चर्य की बात है कि मध्य प्रदेश की विधानसभा ने पारित भी कर दिया, संसद ने भी पारित कर दिया, संसद से भी पारित हो गया, लेकिन भारत के राष्ट्रपति ने ऐसा नोटिफिकेशन जारी नहीं किया मध्य प्रदेश में विधान परिषद का। आज तक मध्य प्रदेश में विधान परिषद का गठन नहीं हो पाया है। ठीक है, तो अभी तक मध्य प्रदेश में एक ही सदन का विधानमंडल है। बाकी 22 राज्य जो है हमारे, वहां पर एक सदनीय व्यवस्था आपको दिखाई देगी। अब राज्य विधानमंडल में कौन कौन आते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि मैंने आपको बताया था आर्टिकल 79 याद है? एक बार जरा रिकॉल करिए, थोड़ा पीछे जाइए। अनुच्छेद 79 में लिखा है कि संसद जो है भारत की संसद के कितने अंग हैं? भारत की संसद के 3 अंग हैं, एक राज्यसभा, एक लोकसभा और एक राष्ट्रपति। ठीक है, भारत की संसद 3 अंगों से मिलकर बनती है कि नहीं? भारत की संसद के 3 अंग हैं, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति। वैसे ही प्रत्येक राज्य का विधानमंडल 2 अंगों से बनता है, विधानसभा और राज्यपाल। नॉर्मली सामान्यतया आमतौर पर राज्य विधानमंडल के 2 अंग होते हैं, और ये 2 अंग कौन से हैं? एक तो विधानसभा और एक राज्यपाल। परंतु यदि किसी राज्य में 2 सदन हैं, मतलब यदि किसी राज्य में विधान परिषद भी है, तो उस राज्य के विधानमंडल में जानते हैं कितने सदन होंगे, वो अंग होंगे। उस राज्य के विधानमंडल में 3 अंग होंगे, राज्यपाल, विधान परिषद, विधानसभा। तो राज्य विधानमंडल में आमतौर पर राज्यपाल और विधानसभा शामिल होते हैं। जिन राज्यों में 2 सदन वाली विधायिका है या व्यवस्था है, वहां पर आपको राज्यपाल, विधान परिषद, विधानसभा 3 अंग मिल जाएंगे। ठीक है, 3 अंग मिल जाएंगे राज्य विधायिका के। ये देखो, गवर्नर, और गवर्नर के बाद में आता है लेजिस्लेचर, उस राज्य की विधायिका। उसके दो अंग हो सकते हैं, विधानसभा इसे लेजिस्लेटिव असेंबली कहते हैं और विधान परिषद इसे लेजिस्लेटिव काउंसिल कहते हैं। तो ये हो गया आपका किसी भी राज्य के विधानमंडल में क्या क्या होता है। अब विधान परिषद राज्य का उच्च सदन कहलाता है। जैसे भारत की संसद में राज्यसभा क्या है? राज्यसभा इस संसद का उच्च सदन है कि नहीं? वैसे ही विधान परिषद इस किसी भी राज्य में यदि है तो वो उच्च सदन माना जाता है। विधानसभा निचला सदन माना जाएगा, लोअर हाउस, और इसको एक और नाम से जानते हैं लोकप्रिय सदन। लोकप्रिय सदन के नाम से लोकसभा को भी जाना जाता है और लोकप्रिय सदन के नाम से विधानसभा को भी जाना जाता है। क्या आप बता सकते हैं कारण क्या है? Can you please tell me कि विधानसभा और लोकसभा को लोकप्रिय सदन क्यों कहा जाता है? What is the reason? कारण क्या है? विधानसभा और लोकसभा को लोकप्रिय सदन कहने का कारण क्या है? बिल्कुल सही, क्योंकि इसके जो दोनों के सदस्य हैं ना, वो जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुन के आते हैं। एक तो जनता के द्वारा निर्वाचित है दोनों ही सदन, और दूसरा इन्हीं सदनों के बहुमत से सरकार बनती है। ठीक है, बहुमत से सरकार का निर्माण इन्हीं दोनों सदनों से होता है। केंद्र में लोकसभा के बहुमत से और राज्य में विधानसभा के बहुमत से। न तो राज्यसभा के बहुमत से सरकार बनती है और न ही विधान परिषद के। तो इन्हें लोकप्रिय सदन के रूप में भी जाना जाता है। संविधान में राज्य में विधान परिषद के गठन और विघटन की व्यवस्था है। अब मैंने आपसे कहा था कि भारत का संविधान एक टेम्परेरी व्यवस्था करता है कि कोई राज्य यदि चाहे तो विधान परिषद ला भी सकता है और अगर चाहे तो हटा भी सकता है, ये राज्य के ऊपर है। तो संविधान में इसके लिए पूरी गठन और विघटन दोनों की प्रक्रिया है। संसद एक विधान परिषद को किसी राज्य में समाप्त कर सकती है यदि पहले से है वहां, और यदि नहीं है तो उसका गठन कर सकती है। अल्टीमेटली आपको एक बात समझनी है कि ये पावर किसकी है? ये पावर संसद की है। मैंने आपसे कहा था ना कि राज्य यदि चाहे तो वो अपने यहाँ पर विधान परिषद को ला भी सकता है, हटा भी सकता है, लेकिन वो पावर अल्टीमेटली संसद की होती है। संसद के पास ये शक्ति है कि अगर वो चाहे पहले, लेकिन राज्य को शुरुआत करनी पड़ेगी, पहल करनी पड़ेगी।
सबसे पहले तो जिस राज्य को विधान परिषद चाहिए उसे एक प्रस्ताव पारित करना पड़ेगा अपने उपस्थित और मत देने वाले 2/3, 2/3 बहुमत से वो राज्य पहले तो एक प्रस्ताव पारित करेगा। किसके लिए? विधान परिषद को लाना हो तो उसके लिए या हटाना हो तो उसके लिए। और उसके बाद संसद उस राज्य के लिए उस विधान परिषद को लाने का प्रस्ताव साधारण बहुमत से पारित करेगी और यदि ऐसा हो गया तो उस राज्य में विधान परिषद को लाया भी जा सकता है, हटाया भी जा सकता है। आ गए समझ में? तो इस लाइन को समझने की कोशिश करिए, एकदम सीधी सी बात है, सीधा सा मामला है कि संसद विधान परिषद को राज्य में हटा सकती है अगर वो <coughs> पहले से, और ला भी सकती है अगर वो पहले से नहीं है तो। जल्दी बताओ समझ में आया कि नहीं है? किसी को कुछ पूछना है, किसी को कोई क्वेश्चन हो, किसी को कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हो। Fast quick. नहीं पूछना? मैंने आपको एग्जाम्पल दिया ना कि अभी पश्चिम बंगाल का मैंने बताया आपको कि पश्चिम बंगाल ने अपने यहाँ पर एक विधान परिषद को लाने का प्रस्ताव पारित कर दिया, मतलब पश्चिम बंगाल ने अपना काम कर दिया। अब पाले में गेंद किसके है? अब संसद के पाले में गेंद है कि पश्चिम बंगाल में विधान परिषद लाना है कि नहीं लाना है, वो तय करेगी। यदि संबंधित राज्य की विधानसभा इस संबंध में एक संकल्प पारित करे, और मैंने आपको बताया संकल्प होगा उपस्थित और मत देने वालों के 2/3 बहुमत से। इस बारे में आप एक बार दिमाग में अच्छे से क्लियर कर लेना, कभी इसमें कंफ्यूज मत होना कि राज्य की विधानसभा विशेष बहुमत से पारित करेगी उपस्थित और मत देने वालों के 2/3, और संसद साधारण बहुमत से पारित करेगी। संसद में उपस्थित और मत देने वालों का आधे से अधिक बहुमत चाहिए। इस तरह का कोई विशेष प्रस्ताव राज्य विधानसभा द्वारा पूर्ण बहुमत से पारित होना जरूरी है, तो राज्य की विधानसभा से इसको पारित कराना पड़ेगा। यह बहुमत कुल मतों और उपस्थित सदस्यों के 2/3 से कम नहीं होना चाहिए। इसका मतलब है कि अगर विधानसभा में आप सोचिए कि 150 लोगों ने मतदान किया है तो 150 का 2/3 कितना होता है? कम से कम 100, कम से कम 100 लोगों ने प्रस्ताव को पारित करने के या विधानसभा को लाने के पक्ष में मतदान दिया, विधान परिषद को लाने के पक्ष में अपना मत दिया हो, तो 150 में 100 चाहिए, समझ गए? 300 अगर है तो 200 चाहिए।
संसद का यह अधिनियम अनुच्छेद 368 के प्रयोजन हेतु संविधान का संशोधन नहीं माना जाएगा। आपको यह भी बात क्लियर होगी कि इसका संसद के संविधान संशोधन वाले अनुच्छेद 368 से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं, ठीक है। अनुच्छेद 368 के तहत संविधान में जो संशोधन होता है वो ये नहीं है, क्योंकि इस मामले में संसद साधारण बहुमत से पारित करेगी, ठीक है। इस मामले में संसद साधारण बहुमत से पारित करेगी, तो अनुच्छेद 368, जैसे आपने देखा होगा किसी राज्य का पुनर्गठन करना हो तो अनुच्छेद 4 क्या कहता है? आपने अनुच्छेद 4 कभी ना कभी तो पढ़ा होगा ना। अनुच्छेद 4 क्या कहता है? अनुच्छेद 4 ये कहता है कि किसी राज्य का अगर पुनर्गठन करना हो तो संसद ऐसा साधारण बहुमत से कर सकती है। वैसे ही मैं आपको बता रहा हूं कि यदि किसी राज्य में विधान परिषद का गठन हो तो वो भी संसद साधारण बहुमत से कर सकती है, और दोनों ही मामले अनुच्छेद 368 के दायरे में नहीं आते। 368 के तहत संविधान में संशोधन नहीं माने जाते। संविधान सभा ने राज्य में दूसरे सदन के विचार की आलोचना इस आधार पर की कि यहां जनता का प्रतिनिधित्व नहीं होगा। अब जब इस बात पर बहस हो रही थी संविधान बनाते समय, आपको पता है ना कि बहस हुई, हर बात पर विवाद हुआ, विमर्श हुआ, चर्चा हुई, तो डिस्कशन हुआ कि क्या राज्यों में विधान परिषद होनी चाहिए कि नहीं। तो संविधान सभा के कई सदस्यों ने तो इसकी आलोचना की, उन्होंने मना कर दिया, क्या जरूरत है आपको राज्यों में विधान परिषद की जरूरत क्या है? ना तो विधान परिषद जनता द्वारा सीधी चुनी जाएगी, ना आप विधान परिषद को शक्तियां दे रहे हो, तो विधान परिषद का होना एक प्रतीक के तौर पर रह जाएगा। और वैसे भी जिन बच्चों ने इसको ठीक से पढ़ा होगा ना, जिन बच्चों ने थोड़ा सा संविधान अच्छे से पढ़ा है या जिनको प्रावधान क्लियर है, तो वो जानते हैं कि वास्तव में भी ये सही है कि विधान परिषद का कोई बहुत ज्यादा रोल नहीं है। विधान परिषद एक ऐसी संस्था है कि अगर ये है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है। मतलब ये वैसा नहीं है कि इसके बिना जिया नहीं जा सकता, कि इसके बिना रह नहीं सकते, ठीक है। मनुष्य अगर खाना ना मिले तो रह नहीं सकता, लेकिन गाड़ी के बिना वो रह सकता है, मोबाइल के बिना रह सकता है। अगर मोबाइल है तो ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है। समझे मेरी बात? तो इस प्रकार से यहां भी मैं आपको बता दूं कि संविधान सभा में ये हुआ कि दूसरे राज्य की, मतलब राज्यों में दूसरे सदन की उपयोगिता पर चर्चा हुई, तो कई लोगों ने आलोचना की कि विधान परिषद की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, राज्यों में यह विधायी कार्यों में विलंब करेगा, उल्टा दोनों सदनों से पारित कराने के चक्कर में आपको बिना मतलब का डिले होगा, बिना मतलब की लेट लतीफी होगी, और खर्चा तो होगा ही होगा ना।
आप विधान परिषद के चुनाव करवाएंगे, उनके सदस्यों को मोटा वेतन देना पड़ता है। आपको पता है ना कि सैलरी बहुत ज्यादा होती है विधायकों सांसदों की, तो इनको मोटा वेतन देना पड़ेगा, खर्चीला होगा। इसी कारण से यह उपबंध किया गया कि यदि किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना या गठन करना है तो उस राज्य को अपनी इच्छा और आर्थिक स्थिति का ध्यान रखना होगा। वो कहते हैं ना, शौक बड़ी चीज है, शौक बड़ी चीज है। अगर कोई व्यक्ति ऑडी ना, ऑडी जिसको आप कहते हैं, या BMW या ऐसी कोई कार लाना चाहता है तो वो तभी लाता है जब वो उसका खर्चा उठा पाता है। आमतौर पर एक व्यक्ति जो बड़ी मुश्किल से ऑल्टो का या किसी छोटी मोटी लखटकिया कार का इंतजाम करता है, वो व्यक्ति बड़ी कार के सपने नहीं देख सकता है, दूसरी कार नहीं ला सकता। तो ये शौक का मामला है कि अगर आपके पास पहले से एक कार है तो आप दूसरी कार तब लाते हैं जब आपके पास में पैसा अच्छा खासा होता है। अब यहाँ राज्यों की आर्थिक स्थिति के ऊपर, क्या आप विधान परिषद का खर्चा उठा सकते हो? क्या आपके पास में विधान परिषद का खर्चा उठाने लायक बजट है? अगर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी है तो ले आओ, क्योंकि बिना, आप देखेंगे बिना विधान परिषद के भी राज्य में बढ़िया काम चलता है और चल सकता है। क्योंकि मैं आपको जब डिटेल में आके बताऊंगा तो आपके दिमाग में भी ये प्रश्न आने लगेगा कि यार विधान परिषद की जरूरत क्या है। विधान परिषद को वास्तव में बहुत कम शक्तियां दी गई हैं। वैसे तो मैं आपसे कह रहा हूं कि जैसे केंद्र में राज्यसभा लोकसभा, वैसे ही राज्यों में विधान परिषद विधानसभा, लेकिन विधान परिषद को राज्यसभा जैसी शक्तियां नहीं है। विधान परिषद को तो और भी कमजोर बनाया गया है। मतलब अगर आपको राज्यसभा की शक्ति या हालात पर आपको बुरा लगता है, आपको दुख होता है, तो विधान परिषद की शक्तियों के बारे में सुन के तो आप रो ही पड़ोगे, आपके आंसू नहीं रुकेंगे, इतने ज्यादा आप जो है दुखी हो जाओगे, क्योंकि वास्तव में विधान परिषद को ज्यादा शक्तियां नहीं दी गई। तो इसके औचित्य के बारे में, इसकी उपयोगिता के बारे में, इसके महत्व के बारे में ये डिस्कशन, ये विवाद, डिबेट हमेशा होता रहता है कि इसकी जरूरत है कि नहीं है। तो ये राज्य के ऊपर छोड़ दिया। फिर हमने क्या किया, कंपलसरी नहीं किया। इसीलिए संविधान सभा ने, ठीक है, इसीलिए संविधान सभा ने राज्यों पर छोड़ दिया, तुम देख लो यार, तुम्हें लाना है तो लाओ, नहीं लाना है तो मत लाओ। उदाहरण के लिए आंध्र प्रदेश में 1957 में विधान परिषद का गठन किया गया और 1985 में इसे समाप्त कर दिया गया। 2007 में आंध्र प्रदेश में फिर से विधान परिषद को लाया गया, पुनर्जीवित किया गया। तो आंध्र प्रदेश ये खेल खेलता रहा है ना। आंध्र प्रदेश ने एक प्रकार से बार बार ऐसा किया है कि पहले वो विधान परिषद लाया, फिर उसको लगा कि इसकी जरूरत नहीं है तो हटा दिया, फिर लगा कि नहीं मैं मिस कर रहे हूँ, हम विधान परिषद को हम लोग मिस कर रहे हैं, तो फिर लेके आ गया। तो ये राज्य कभी भी कितनी बार भी कर सकता है।
तमिलनाडु विधान परिषद को 1986 में समाप्त कर दिया गया और पंजाब और पश्चिम बंगाल विधान परिषद को 1969 में समाप्त कर दिया और अभी पश्चिम बंगाल फिर से चाहता है कि उसके यहाँ विधान परिषद आ जाए। 2010 में तमिलनाडु विधानसभा ने उस राज्य में विधान परिषद को पुनर्जीवित करने के लिए प्रस्ताव फिर से पारित कर दिया। तो इसी के अनुसार संसद ने तमिलनाडु विधान परिषद अधिनियम 2010 पारित किया, जिससे कि राज्य में विधान परिषद सृजित की जा सके। समझ गए यहां तक? हालांकि अभी भी विधान परिषद आपको तमिलनाडु में दिखाई नहीं देगी। इस अधिनियम के लागू होने के पहले ही तमिलनाडु विधानसभा ने 2011 में एक और प्रस्ताव पारित किया और उस राज्य से विधान परिषद को हटा दिया। मतलब ये तो और भी बड़ी विचित्र स्थिति हो गई कि पहले विधान परिषद को लाने का प्रस्ताव पारित करते हैं और उसके आने के पहले ही उसको विदा भी कर दिया, वापस हटाने का प्रस्ताव भी तमिलनाडु ने पारित कर दिया। मतलब ये वैसा हो कि आपने किसी गेस्ट को कॉल करके बुलाया कि कल शाम को हमारे यहाँ पर भोजन है, आपको आना है, और वो व्यक्ति एकदम तैयार होके बिल्कुल कपड़े वपड़े पहन के घर से निकलने वाला है कि चलिए आज तो बढ़िया दावत पे जाएंगे और पेट भर के खाएंगे, और आप कॉल करके उसको मना कर देते हो कि नहीं आज कैंसिल हो गया है, हम तो खुद कहीं बाहर जा रहे हैं। तो ऐसी स्थिति तमिलनाडु ने किया कि वो विधान परिषद को लाने का प्रस्ताव पारित किया और आने के पहले ही हटा भी दिया। तो ये आप समझ गए ना, विधान परिषद को किसी राज्य में लाना ना लाना, कैसे लाना हटाना, सब कुछ आपके दिमाग में क्लियर। संवैधानिक प्रावधान आपको समझ में आ गए होंगे। हाँ, वैसे ऐसा करना नहीं कभी किसी के साथ, ठीक है, नहीं तो आप मेरी बात को थोड़ा ज्यादा सीरियसली ले लें और ऐसा किसी के साथ मजाक कर मत लेना आप लोग कि उसको कॉल करके बुला के और अगले दिन ठीक एन मौके पर उसको वापस मना कर दो, ऐसा कर मत लेना कभी। तो अब आते हैं विधानमंडल के ऊपर, विधानसभा के ऊपर। राज्य का निचला सदन जो है ये तो हर राज्य में मिलेगा ही, ये तो परमानेंट है। मतलब परमानेंट का मतलब है कि इसको हटाया नहीं जा सकता और ये कंपलसरी है, ये तो होगा ही होगा। विधानसभा के प्रतिनिधियों को प्रत्यक्ष रूप से भारत में वयस्क मताधिकार के द्वारा निर्वाचित किया जाता है, सेम एज लोकसभा। जैसे आप लोग हर 5 साल में एक बार घर से निकल के लाइन में लगकर और लोकसभा के चुनाव में वोटिंग करते हैं, वोट डालते हैं, वैसे ही आपको पता है कि भारत में हर राज्य के लोग 5 साल में एक बार विधानसभा में होने वाले चुनाव के लिए प्रत्यक्ष रूप से जाके वोटिंग करते हैं।
है ना। तो ये प्रत्यक्ष मतदान से निर्वाचित होता है। वयस्क मताधिकार मतलब वही 18 वर्ष से ऊपर का हर भारतीय नागरिक जो वोट देने के काबिल है, योग्य है, वो वोटिंग कर सकता है। जिसके पास एक वोटिंग आईडी है, वोटर आईडी होना चाहिए, और वोटर आईडी के साथ साथ आप पंजीकृत मतदाता आप लोग हैं। अब कैसे होगा निर्वाचन? तो निर्वाचन वैसे फर्स्ट पास the post, याद करो मैंने आपको पहले भी बताया है ये प्रक्रिया, बार बार बताने की जरूरत नहीं है। फर्स्ट पास the post प्रक्रिया जो है, इसके अंतर्गत जो सबसे ज्यादा मत प्राप्त करता है वही विजेता है। विजेता कौन होता है? सबसे ज्यादा मत प्राप्त करने वाले व्यक्ति को विजेता घोषित किया जाता है। तो विधानसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 500 और न्यूनतम 60, ये बात आपको ध्यान रखना है। किसी राज्य में हद से हद कितना ज्यादा विधानसभा के सदस्य हो सकते हैं? तो किसी राज्य में अधिक से अधिक 500 तक विधानसभा सदस्य हो सकते हैं। वर्तमान में आपको सबसे ज्यादा मिलेगा उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में जहां वर्तमान में 403 विधानसभा सीटें आपको दिखाई देंगी और कम से कम 60 से कम नहीं हो सकते। भारत में कई सारे राज्यों में विधानसभा के सदस्य 60 हैं, आपको पता है। अब ऐसा नहीं कि इसका अपवाद नहीं है, दुनिया में अपवाद हर जगह है, तो एक्सेप्शन तो यहां भी है। अपवाद के रूप में मैं आपको बता दूं कि कुछ राज्य हैं जहां 60 से कम विधानसभा की सीटें हैं, जैसे सिक्किम में आपको पता है 32 हैं, गोवा और मिजोरम, सिक्किम में, मिजोरम में, गोवा में 60 से कम विधानसभा सीटें हैं। इसके अलावा हर राज्य में कम से कम 60 या 60 से ज्यादा विधानसभा की सीटें आपको दिखाई देंगी। ठीक है, इसका मतलब यह है कि 60 से लेकर 500 के बीच की संख्या राज्य की जनसंख्या और इसके आकार पर निर्भर है। मतलब कितने होंगे ये मन का काम नहीं है। 60 से लेकर 500 तक उतने ही होंगे जितने आपकी राज्य की जनसंख्या है। क्योंकि यूपी भारत में आपको पता है सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य रहा है और है, तो सबसे ज्यादा विधानसभा सीटें यूपी में है। ऐसा नहीं कि कोई कंपटीशन चल रहा है कि यूपी ने 403 किया तो हम 410 कर ले, फिर कोई राज्य है कि उसने 450 कर ली, उधर से कोई 500 कर लिया। भाई आखिरकार 500 तक जा सकते हैं ना, बोली लगा सकते हैं 500 तक की, तो कोई बोली नहीं लगाई जा रही यहाँ पर कि हमारे राज्य में सबसे ज्यादा विधानसभा सीटें होनी चाहिए। ये सारा मामला जनसंख्या पर निर्भर करता है। तो जनसंख्या जिसकी जितनी ज्यादा उतनी सीटें कम है तो उतनी कम।
ठीक है, अब अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और गोवा के मामले में यह संख्या 30 तय की गई है। मिजोरम और नागालैंड के मामले में 40 और 46। हालांकि अभी वर्तमान में अरुणाचल में भी ज्यादा सीटें हो गई है, नागालैंड में भी हो गई है। मात्र सिक्किम, गोवा और मिजोरम ये राज्य हैं जहां पर आपको विधानसभा की सीटें कम मिलेगी अपवाद स्वरूप, बाकी हर राज्य में ज्यादा है। ये तय किया गया है, है तो ज्यादा। अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और गोवा में 30 तय की गई है। ठीक है, सिक्किम में वर्तमान में आपको पता है कि 32 विधानसभा सीटें हैं और अगर हम बात करें गोवा की तो गोवा और मिजोरम में ये सीटें जो है 40-40 है। गोवा में भी 40 सीटें हैं, मिजोरम में भी 40 सीटें हैं। और गोवा का तो आपको पता है अभी हाल ही में इलेक्शन भी हुए थे कुछ साल पहले, तो ये तो अपवाद है। बाकी हर राज्य में आपको 40 से ज्यादा ही, 60 से ज्यादा मिलेगा। सिक्किम और नागालैंड के कुछ सदस्य इसके अलावा अप्रत्यक्ष रूप से भी चुने जाते हैं। तो नॉर्मली हमारे यहाँ विधानसभा के सदस्य प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, लेकिन कुछ सिक्किम नागालैंड जैसे राज्यों में अप्रत्यक्ष रूप से भी चुने जाते हैं कुछ सदस्य। अब बात करते हैं समायोजन की। प्रत्येक जनगणना के बाद में, क्योंकि आपको पता है भारत में हर 10 वर्ष में जनगणना का प्रावधान है। सबसे पहली नियमित जनगणना 1881 में हुई थी रिपन के काल में। मैं नियमित जनगणना बोल रहा हूं, मेयो वाली बात मत करिएगा, 1872 की। तो रिपन के काल में सबसे पहली नियमित जनगणना हुई। उसके बाद से हर 10 साल बाद भारत में जनगणना करने का प्रावधान रहा है। 1881 से लेकर अंग्रेजों के जाने तक हमने जनगणना की। अंग्रेजों के जाने के बाद भी 1951 से हर 10-10 साल में जनगणना हुई। तो संविधान बनाते समय इस बात का हमने ध्यान रखा कि भारत में हर 10 साल बाद जनगणना होती है और आमतौर पर जनसंख्या बढ़ती है। 10 साल में भारत काफी ज्यादा देश अपने यहाँ पर बढ़ा देता है, आपको पता है। इस देश में 10 साल में इतनी जनसंख्या बढ़ जाती है जितनी कई सारे देशों की जनसंख्या भी नहीं है टोटल, है ना। तो ये प्रावधान किया गया कि चूंकि हर 10 साल बाद जनगणना होगी तो प्रत्येक जनगणना के बाद में पुनर्निर्धारण होगा, क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है। आपके यहाँ अगर पिछले 10 साल पहले मान लीजिए 2 करोड़ लोग थे तो 10 साल बाद स्वाभाविक रूप से 2.5 करोड़ के आसपास हो सकते हैं या 2.25 करोड़ हो सकते हैं। तो प्रत्येक राज्य के विधानसभा क्षेत्रों के हिसाब से सीटों का फिर से निर्धारण किया जाएगा। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती जाएगी वैसे वैसे सीटें भी बढ़ानी पड़ेगी, है ना। किसी राज्य में जनसंख्या बढ़ेगी तो सीटों को बढ़ाना भी तो जरूरी है ना। तो हर जनगणना के बाद में विधानसभा की सीटों का निर्धारण किया जाएगा। अगर मान लो कि जनसंख्या कम हो गई किसी राज्य में तो सीटें भी कम कर देंगे और बढ़ेगी तो बढ़ा देंगे।
और हर राज्य का निर्वाचन क्षेत्रों के हिसाब से विभाजन, इसका हर 10 साल में पुनर्निर्धारण किया जाएगा। हालांकि 1971 के बाद ये सब बंद कर दिया गया, 1971 की जनगणना को फिक्स कर दिया और वर्तमान में जितनी भी विधानसभा सीटें आप देख रहे हो, आप चाहे भारत के किसी भी राज्य में रह रहे हो, आप अपने राज्य की एक बार विधानसभा सीटें पता करना। जैसे मैं एमपी में रहता हूं, मध्य प्रदेश में विधानसभा की 230 सीटें हैं, राजस्थान में 200 सीटें हैं। तो आप किसी भी राज्य में रहते हैं तो आप देखेंगे कि आपके यहाँ पर विधानसभा की जो सीटें हैं ना, वो पिछली जनगणना के आधार पर नहीं है। पिछली जनगणना भारत में 2011 में हुई थी, परंतु ये सीटें 1971 के आधार पर फिक्स हुई है। मतलब 1971 की जनगणना के आधार पर ही आज तक सीटें चल रही हैं, उतनी ही जनसंख्या के आधार पर, जबकि इन 50 सालों में भारत की जनसंख्या डबल हो गई है। और ये 2026 तक के लिए किया गया है। 2026 में हम तय करेंगे कि आगे क्या करना है। मतलब आज भी 2022 चल रहा है, 4 साल और रुकिए, कम से कम 4 साल तक तो भारत में कोई विधानसभा की सीट किसी राज्य में नहीं बढ़ने वाली। 4 साल के बाद इस बार लग रहा है कि शायद सरकार बढ़ा दे। आ गया समझ में? संसद को इस बात का अधिकार है कि वह संबंधित मामले का निर्धारण करे। इसी उद्देश्य के लिए 1952, 1962, 1972, 2002 में परिसीमन आयोग अधिनियम पारित किए गए। ये भी पूछा जाता है कि भारत में कब कब परिसीमन आयोग का गठन किया गया या इनके, ठीक है, या इनके अधिनियम पारित किए गए संबंधित 1952, 62, 72, 2002, 4। अभी तक 4 बार परिसीमन आयोग अधिनियम पारित हो चुके हैं। 1976 में जो 42वां संविधान संशोधन हुआ था, आपको पता है कि भारत के संवैधानिक संशोधन का सबसे महत्वपूर्ण संशोधन कौन सा है? 1976 का, जो मैडम इंदिरा गांधी ने किया था और पूरे संविधान में बहुत बड़े पैमाने पर परिवर्तन हुआ। इतना बड़ा परिवर्तन कि इसका नाम ही पड़ गया मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, लघु संविधान। तो इस मिनी कॉन्स्टिट्यूशन में आपको पता है कि भारत के संविधान में एक प्रावधान ये भी था कि 2000 तक, सन 2000 तक जनगणना 1971 के आधार पर सीटों को फिक्स कर दिया गया था 2000 तक। तो आप तो कहोगे कि सर आपने अभी 2026 बोला, आगे जाके हमने इसको 2000 से 2026 तक कर दिया।
ऐसा नहीं है, मेरी बात समझ रहे हो? पहले ये 2000 तक था और फिर हमने इसको 2026 तक के लिए फिक्स कर दिया वर्तमान में। अब अनुसूचित जाति और जनजाति का आरक्षण, ये भी आपको पता होगा कि भारत के संविधान में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति दोनों के लिए लोकसभा में भी कुछ सीटें आरक्षित हैं और विधानसभाओं में भी। जैसे लोकसभा में आपको पता है 84, वर्तमान में अनुसूचित जाति की 84 सीटें लोकसभा में आरक्षित हैं और 47 सीटें अनुसूचित जनजाति की, 47। तो ये तो मैंने आपको लोकसभा का बताया। लोकसभा के अलावा, ठीक है, लोकसभा के अलावा हर राज्य की विधानसभा में भी SC ST के सीटों का रिजर्वेशन है, ये आपको बात पता होगी। तो आरक्षण अनुसूचित जाति और जनजाति का किया गया है राज्य की जनसंख्या के अनुपात के आधार पर, सीटों के कुछ आरक्षण की बात। अब यह भी आपको पता होगा कि यह आरक्षण कोई स्थायी नहीं था। जब संविधान बना था 1950 में, जब संविधान लागू हुआ तो मूल रूप से ये आरक्षण मात्र 10 साल के लिए था, 1960 तक था। लेकिन इस व्यवस्था को हमने 1960 में 10 साल और बढ़ाया, 70 में फिर बढ़ाया, 80 में फिर बढ़ाया, और ऐसे करते करते हमने इसको हर बार 10-10 साल के लिए आगे बढ़ाया है। वर्तमान में क्या स्थिति है? 104वां संविधान संशोधन अधिनियम 104, 104वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जो 2019 में पारित हुआ था, 2030 तक के लिए, अभी फिर 10 साल बढ़ा दिया, 2020 से 2030। पहले क्या ना 95 95th जो संविधान संशोधन था उससे ये 2020 तक बढ़ाया गया, और 104वें संविधान संशोधन के द्वारा इसको फिर 10 साल के लिए 2030 तक के लिए बढ़ा दिया। तो अभी 2030 तक लेकिन भारत में SC ST के लिए जो सीटों का आरक्षण है वो लोकसभा में और विधानसभा में दोनों जगह बढ़ा दिया गया है। लेकिन एक और इंपॉर्टेंट बात आपको पता होनी चाहिए और वो है संविधान के अनुच्छेद 333 से जुड़ी हुई। क्या जानते हो अनुच्छेद 333 में क्या है या क्या था? दरअसल अनुच्छेद 333 के तहत राज्य के राज्यपाल को एक अधिकार दिया गया था कि यदि उस राज्य में आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं है तो राज्यपाल इस अनुच्छेद के तहत एक एंग्लो इंडियन को, एक एंग्लो इंडियन आंग्ल भारतीय व्यक्ति को भारत के राज्यों में जो विधानसभा है ना, राज्यों की विधानसभा में एक एंग्लो इंडियन को वो मनोनीत कर सकता था अनुच्छेद 333 के तहत। इसको हटा दिया इसी संविधान संशोधन। ये भी बढ़ता जा रहा था 10-10, यहां आके SC ST और एंग्लो इंडियन का साथ छूट गया। एंग्लो इंडियन का आरक्षण उसके बाद खत्म हो गया। वर्तमान में आंग्ल भारतीय का कोई आरक्षण नहीं है, आरक्षण अब सिर्फ SC और ST का ही रह गया है लोकसभाओं में, विधानसभाओं में। और एंग्लो इंडियन आपको पता है ना, पहले भी मैंने कई बार बताया है कि एंग्लो इंडियन क्या होता था। एक ऐसा व्यक्ति जिसके पिता यूरोपीय वंश से हो, पितृ वंश से वो यूरोपीय हो और माता के वंश से वो भारतीय हो। मतलब किसी यूरोपीय पुरुष के द्वारा भारतीय महिला से शादी करने के बाद जो संतान पैदा होगी वो एंग्लो इंडियन कहलाती थी। वो लोग जो भारत में रह रहे थे, आधे अंग्रेज आधे भारतीय, तो इन्हें एंग्लो इंडियन। जैसे टॉम अल्टर का नाम आपने सुना होगा, दिवंगत अभिनेता बॉलीवुड के, जो कई सारी बॉलीवुड की पुरानी मूवीज में आपको अंग्रेज के रोल में दिखाई देंगे। या आपने एक फेमस राइटर का नाम सुना होगा रस्किन बॉन्ड साहब का। ऐसे कई सारे लोग हैं जो एंग्लो इंडियन के जो है तौर पर बड़े बड़े नाम मिल जाएंगे आपको, वो हटा दिया। अब आइए विधान परिषद। तो विधानसभा तो हमने देखा, विधान परिषद का गठन कैसे होता है। और एक और आपके काम की बात बता दूं कि हम लोगों ने पॉलिटी का एक PYQs किया था ना, PYQ मतलब पिछले सालों के 10 सालों के आए हुए क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को करवाए थे पॉलिटी के। अब ये जो संडे आएगा 29 तारीख को, संडे 29 तारीख को मैं आपको करवाऊंगा हिस्ट्री के PYQs, इतिहास, कला और संस्कृति के जो क्वेश्चंस यूपीएससी में पूछे गए पिछले 10-12 सालों में, उनको हम लोग थोड़ा सा देखेंगे 29 तारीख को संडे को। समझ गए? संडे 29 तारीख को जितने भी पिछले कुछ सालों में इतिहास से, हिस्ट्री से क्वेश्चंस पूछे गए हैं और जो कला संस्कृति से पूछे गए हैं उनके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे 29 तारीख को। आप लोग इस सेशन को देखना ना भूलें। अब आ जाइए राज्य विधान परिषद। तो राज्य विधान परिषद का गठन कैसे होता है? क्योंकि मैंने आपसे कहा कि ये तो वैसे ही किसी राज्य में है किसी राज्य में नहीं है, तो इसका होना ना होना कोई बहुत ज्यादा जरूरी तो है नहीं। विधानसभा के सदस्यों के विपरीत विधान परिषद के सदस्य जो है वो अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं। यदि किसी राज्य में विधान परिषद है तो विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव जनता सीधे नहीं करती, इसके सदस्यों का चुनाव अप्रत्यक्ष तरीके से किया जाता है और इसमें अधिकतम संख्या विधानसभा की 1/3 और न्यूनतम 40। ध्यान से समझ लो, जैसे मैंने आपको बताया था ना, विधानसभा में अधिकतम और न्यूनतम कितने सदस्य हो सकते हैं, वैसे ही विधान परिषद में कितने ज्यादा और कितने कम हो सकते हैं। तो मैक्सिमम किसी राज्य की विधान परिषद में कितने सदस्य हो सकते हैं अधिकतम, ये उस राज्य की विधानसभा की सदस्यों की संख्या पर निर्भर करता है। मतलब विधानसभा में मान लो कि 300 लोग हैं, 300 सीट्स हैं विधानसभा में, तो परिषद में आप ज्यादा से ज्यादा 100 सीट रख सकते हो, 1/3, 100 से ज्यादा नहीं होगी अगर 300 विधानसभा है तो, है ना। जितनी भी आपके राज्य में विधानसभा की सीटें हैं, आपके राज्य की विधान परिषद उसके 1/3 से ज्यादा कभी नहीं हो सकती, अधिकतम बता रहा हूं मैं आपको। और कम से कम 40 होगी, कम से कम, ऐसा नहीं है कि कितनी भी कम हो सकती है। जैसे आप मानो कि विधानसभा ही 100 है, मान लो किसी राज्य में विधानसभा की सीटें ही 100 है, तो 1/3 तो 33 हो जाएगा, तो कम से कम 40 होगी, है ना। अब आपको दोनों का समझा रहा हूं। विधानसभा में अधिकतम 500, कम से कम 60, विधान परिषद में अधिकतम 1/3 विधानसभा की और कम से कम 40। अब विधान परिषद की अधिकतम संख्या फिक्स नहीं है, वो विधानसभा पर निर्भर करती है। इसका मतलब संविधान जो है वो संबंधित राज्य में विधान परिषद की संख्या उस राज्य की विधानसभा के आकार पर निर्भर करता है। अब विधानसभा का आकार जितना बड़ा होगा उस राज्य की विधान परिषद भी उतनी बड़ी हो जाएगी। ऐसा यह सुनिश्चित करने के लिए किया गया है कि प्रत्यक्ष निर्वाचित सदन का प्रभुत्व जो है वो बना रहे। ऐसा ना हो कि अब भारत में तो कुछ भी हो सकता है, तो ऐसा ना हो कि राज्य के विधानसभा से ज्यादा सदस्य विधान परिषद में आ जाए, तो फिर विधानसभा अपने आप को छोटा महसूस करने लगे और बिना मतलब के दोनों में टकराव हो। इससे अच्छा है कि विधान परिषद छोटी रखी जाए। यद्यपि संविधान ने विधान परिषद की अधिकतम और न्यूनतम संख्या तय कर दी है, इसकी वास्तविक संस्था का निर्धारण संसद द्वारा किया जाता है, लेकिन फिर भी एग्जैक्टली वास्तविक रूप से कितने सदस्य होंगे ये तय कम करने का काम तो फाइनली संसद का ही है। अल्टीमेटली पार्लियामेंट will decide, संसद निर्धारित करेगी कि कितने सदस्य विधानसभा में वहां पर विधान परिषद में रखना है। अब जो चीज सबसे ज्यादा बच्चों को परेशान करती है, मुझे पता है क्योंकि जब मैं स्टूडेंट था तो हमें भी ये चीज परेशान करती थी कि विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव कैसे होता है।
दरअसल विधान परिषद के सदस्यों का जो चुनाव है ना, वो अपने आप में एक टेढ़ी खीर है, याद रखना बड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं आपको बहुत आसानी से समझाता हूं कि विधान परिषद का चुनाव कैसे होगा। ध्यान से आप लोग यहाँ मेरी बात समझोगे ना तो आपको पूरा के पूरा माजरा समझ में आएगा और कभी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। हमें समझना है विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव। तो ये एक टेढ़ी खीर है, टेढ़ा मामला है, इसको समझे। सबसे पहले आप क्या करेंगे, उस राज्य की विधान परिषद के जो सदस्य हैं उनको आप तीन भागों में बांटेंगे। तीन मतलब एक तिहाई, एक तिहाई और एक तिहाई। समझ गए? सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जितने सदस्य हैं उनके तीन हिस्से कर लो, तीन हिस्से, एक इधर, एक इधर और एक इधर। तो ये तीनों हिस्सों का निर्वाचन कैसे होगा? सबसे पहले हम बात करते हैं ये वाला, इस एक तिहाई सदस्य जो है, एक तिहाई सदस्यों का निर्वाचन किया जाएगा उस राज्य की जो विधानसभा है, विधानसभा के द्वारा। तो उस राज्य की विधानसभा के जो भी सदस्य हैं वो एक तिहाई सदस्यों को चुन लेंगे, है ना। चलो हम लोग एक आंकड़ा ले ले तो ज्यादा अच्छा रहेगा। मान लो विधान परिषद में 120 सदस्य हैं टोटल, तो 120 के तीन हिस्से करिए जरा, कितने होंगे? हिसाब में तो आप पक्के ही होंगे। 40, 40 और 40, 40, 40, 40, तीन हिस्से करें तो 40 सदस्य कौन चुन लिया? 40 सदस्यों को उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों ने चुन लिया। अब जितने भी हैं, 400 है, 200 है, 300 है, 250 है, जो भी है, और 40 सदस्य जो है, एक तिहाई बचे हुए जो सदस्य, उनमें से 40 सदस्यों को उस राज्य में जो पंचायतें हैं और उस राज्य में जो नगरीय जो शासन है, मतलब नगर पालिका वगैरह के सदस्यों द्वारा, अब एक तिहाई सदस्यों का निर्वाचन किया जाएगा उस राज्य में जो स्थानीय स्वशासन है, पंचायतें, नगर पालिकाएं जितनी भी हैं, उनके सारे सदस्य वो सब मिलके इन 40 सदस्यों को चुनेंगे, एक तिहाई को। अब बच गए हमारे पास 40, हमने 80 सदस्यों का निर्वाचन तो करवा दिया। अब इन 40 को कौन और कैसे चुना जाएगा? तो सबसे पहले तो इस 40 के दो हिस्से करो, 1/6 1/6, 1/6। पहले आप इनको आधा आधा कर लो तो कितने होंगे? 40 के आधे करो, 40 के आधे करो, कितने होते हैं? 20, 20 और 20। ठीक है, तो ये जो 1/6 या 20 सदस्य हैं, इनको कौन चुनेगा? मतलब इनको राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किया जाएगा। जितने भी सदस्य विधान परिषद में हैं, विधान परिषद के 1/6 सदस्यों को राज्यपाल मनोनीत करेंगे। इसके लिए आपको राज्यसभा में जाना पड़ेगा। जैसे हमारे यहाँ राज्यसभा में राष्ट्रपति को ये अधिकार है कि वो 12 सदस्यों को राज्यसभा में मनोनीत करते हैं। कौन से 12 सदस्य? जिन्हें कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा के क्षेत्र में अच्छा खासा अनुभव हो, उल्लेखनीय उपलब्धियां हो, ऐसे ये 12 सदस्य जैसे राष्ट्रपति द्वारा वहां जाते हैं, वैसे ही उस राज्य के राज्यपाल के द्वारा कुल विधान परिषद की सदस्य संख्या का 1/6, 6 हिस्से कर दो, 6 में से एक हिस्सा, तो यहां आया था 20। तो विधान परिषद में राज्यपाल ने 20 सदस्यों को मनोनीत कर दिया 1/6 को। तो हमने 100 सदस्य तो चुन करवा दिए, 80 और 20 100, कितने बचे? 20। आखिर में हमारे पास बचे मात्र 20 सदस्य, 1/6 बचा है बस। तो इस 1/6 के भी दो टुकड़े करो, कितने? दो हिस्से करो, इसके भी दो हिस्से करो, 1/12 और 1/12, है ना। अब यहाँ थोड़ा सा गणित तो आपका अच्छा होना चाहिए, क्योंकि एक बार जब मैं पढ़ा रहा था तो एक बच्चा जो है वो नाराज हो गया, बोलने लगा कि सर आप ये कैसे पढ़ा रहे हो, 1/6 का 1/12 होगा, मतलब 1/6 ज्यादा होता है कि 1/12। अब मैं उसे समझा रहा हूँ कि बेटा 1/6 ज्यादा होता है, तो वो कह रहे नहीं सर 1/6 कैसे ज्यादा हो सकता है, 1/12 ज्यादा होगा। तो अगर आपको ऐसा कोई कंफ्यूजन है तो पहले आप थोड़ा सा मैथमेटिक्स को समझ लेना, हिसाब किताब एक बार देख लेना, और कैलकुलेशन के हिसाब से 1/6 जो है वो ज्यादा होता है 1/12 से। अब बच्चे को समझ में नहीं आ रहा, वो तो 12 देख रहा है और 6 देख रहा है। तो आप में से तो कोई ऐसे नहीं है जो मुझसे नाराज हो गए इस मामले में कि सर आप 1/6 को 1/12 से ज्यादा कैसे बता रहे हो, ऐसा तो कोई नहीं है।
ठीक है, तो अब 1/12 और 1/12 दो कर लिए, कितने आएंगे? 10 10 10 और 10। तो ये 10 सदस्य कौन चुनेगा? ये 10 सदस्य चुने जाते हैं शिक्षकों के द्वारा। ध्यान रखना, उस राज्य में जो शिक्षक पढ़ा रहे हैं, जो माध्यमिक स्तर से मिडिल से ऊपर के लेवल पर पढ़ाते हैं और जो कम से कम 3 साल से उस राज्य में रह रहे हैं और पढ़ा रहे हैं, तो ऐसे जो शिक्षक हैं, जो टीचर्स हैं, वो चुनेंगे 1/12 सदस्य। और बचा हुआ 1/12 कौन चुनेगा? ये चुनेंगे छात्र। ऐसे छात्र जिनका ग्रेजुएशन हो चुका है, स्नातक हो चुका है, 3 साल से उस राज्य में रह रहे हैं, उनका ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, ऐसे छात्रों के द्वारा बचे हुए 10 या 1/12 सदस्य चुने जाएंगे। अब मुझे बताओ, क्या आपको कोई दिक्कत है यहां समझने में? थोड़ा सा जोड़ के देखें, 10 और 10 20 और 20 और 20 40, 40 80 और 40 120। बस इस तरीके से समझो। आपको क्या करना है, आपको हमेशा मेरी बात ध्यान रखना है कि सर ने जब पढ़ाया था तो सर ने बताया था कि विधान परिषद के सारे सदस्यों को 3 भागों में बांट दो, 3 हिस्सों में, 1/3, 1/3, 1/3। और उसके बाद फिर आखिरी वाले 1/3 को 1/6, 1/6 में बांट लो और 1/6 को 1/12, 1/12। और 120 वाले से आपको याद रह जाएगा 40 40 40, 20 20 और 10 10, खत्म। बोलो आया कि नहीं आया समझ में? समझ में आया कि नहीं? जिनको पढ़ना है, जिनको समझना है, मैं उनसे पूछ रहा हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया? जो आते ही नहीं है समझने के लिए, जो पढ़ना ही नहीं है जिनको, वो फिर अब ज्यादा बोलना अच्छा नहीं रहेगा उन लोगों के बारे में। लेकिन जिनको पढ़ना है उनसे मैं पूछ रहा हूं कि आपको समझ में आया कि नहीं आया। लास्ट वाला 20 समझा देते हैं, बिल्कुल समझा देंगे। लास्ट का जो 20 है ना, इसमें से आधे सदस्य टीचर्स चुनेंगे जो पढ़ा रहे हैं उस राज्य में, कम से कम 3 सालों से वहां रह रहे हैं और पढ़ा रहे हैं, तो वो चुनेंगे। और वो सारे टीचर मिडिल से ऊपर के होने चाहिए, प्राइमरी वाले टीचर नहीं। और जो 10 सदस्य हैं आखिरी के, वो चुनेंगे छात्र, आप जैसे ही जो स्टूडेंट जिन्होंने ग्रेजुएशन कर लिया है, जो पीजी कर रहे हैं या कहीं जॉब कर रहे हैं, ऐसा कोई भी, तो छात्र चुनेंगे।
ओके, अब ये तो मैंने आपको बता दिया विधान परिषद का निर्वाचन कैसे होगा और कौन चुनेगा, लेकिन एक बात ध्यान रखना कि सारे सदस्य एक साथ नहीं चुने जाते। मैंने आपसे कहा था कि विधान परिषद का जो निर्वाचन होता है ना, वो एक प्रकार से स्थायी सदन है। तो यहाँ क्या होगा ना कि जितने भी सदस्य हैं वो 1/3, 1/3, 1/3, प्रत्येक 2 साल में 1/3 सदस्य इसके चुने जाते हैं वापस और 1/3 रिटायर हो जाते हैं। तो निर्वाचन पद्धति अब आपको अच्छे समझ में आएगी। देखो, 1/3 सदस्य चुने जाते हैं स्थानीय निकायों के द्वारा, नगर पालिका, जिला बोर्ड, पंचायत वगैरह के द्वारा। 1/12 सदस्यों को राज्य में रह रहे 3 वर्ष से स्नातक जो है वो निर्वाचित करते हैं, मतलब जो ग्रेजुएट है। 1/12 सदस्यों का वहां 3 वर्ष से अध्यापन कर रहे लोग जो टीचर्स हैं वो चुनते हैं, लेकिन ये माध्यमिक स्कूलों से कम नहीं होने चाहिए। 1/3 सदस्यों का चुनाव विधानसभा के सदस्यों द्वारा किया जाता है। बाकी बचे हुए 1/6 सदस्यों को राज्यपाल के द्वारा नामांकित किया जाता है, जिन्हें साहित्य, ज्ञान, कला, सहकारिता आंदोलन, समाज सेवा का विशेष ज्ञान और व्यवहारिक अनुभव। ओके, अपने निर्वाचित एरिया में मतदान करते हैं या नहीं, मैं समझा नहीं, क्या पूछना चाहते हो? क्वेश्चन क्या है आपका, मैं समझ नहीं पाया। अगर मैं आपको यहां से समझाता ना इस तरीके से जो किताब में लिखा है तो शायद आप और कंफ्यूज हो जाते। यही कारण है कि बच्चे क्या करते हैं ना, किताब के हिसाब से ही समझने की कोशिश करते हैं तो कंफ्यूज हो जाएंगे बहुत ज्यादा और ज्यादा परेशान हो जाएंगे। ये जो मैंने आपको तरीका बताया एकदम सबसे सिंपल, सबसे सरल तरीका है इसको समझने का। इस तरह विधान परिषद के कुल सदस्यों में से 5/6 सदस्यों का अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन होता है और 1/6 सदस्य राज्यपाल के द्वारा नामांकित होते हैं। Is that clear? English में बताना, इंग्लिश में बताने का कोई मैटर नहीं है, आपको मैं इंग्लिश में भी बता देता हूं। जो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है ना, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो इलेक्शन होता है वो इनडायरेक्टली होता है। टोटल जो स्ट्रेंथ है, टोटल जो मेंबर्स है उनको आपको डिवाइड कर लेना है 1/3 1/3 1/3। 1/3 members will be elected by the members of the state legislative assembly. State जो कंसर्न स्टेट है, जो भी संबंधित राज्य है उसके राज्य के विधानसभा के सदस्यों द्वारा 1/3। 1/3 will be elected by the members of the जो रूरल और अर्बन लोकल जो सेल्फ बॉडीज हैं उनके मेंबर्स 1/3 वहां से आ जाएंगे, और बचे हुए 1/3 को हमें डिवाइड कर लेना है। 1/6 will be nominated by the governor of the state concern. जो भी उस राज्य का राज्यपाल होगा उसके द्वारा 1/6 सदस्यों को मनोनीत किया जाएगा, ठीक है। और जो बचे हुए 1/6 हैं उनमें से 1/12 will be elected by the teachers and 1/12 will be elected by the students. Okay, चलिए, तो यहां तक समझ गए आप। अब आइए दोनों सदनों का कार्यकाल। निर्वाचन के बाद हम बात करते हैं, अगर कोई व्यक्ति राज्य परिषद में मतदान कर रहा है तो वो अपने क्षेत्र का मतदाता होगा या नहीं? बिल्कुल होगा। ऐसा नहीं है कि वो अपने क्षेत्र का मतदाता नहीं होगा, अपने क्षेत्र में भी मतदान करेगा। भाई आपको पता होगा कि भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं विधानसभा के सदस्य, तो क्या विधानसभा के सदस्य अपने इलाके में मतदान नहीं करते? जहां भी वो वोटर, जहां लिस्ट रजिस्टर्ड है एज अ वोटर, जहां उन्हें अधिकार है वहां पर वोटिंग करते हैं। लोकसभा के सांसद भी राष्ट्रपति के निर्वाचन में वोटिंग करते हैं, पर वो भी अपने यहाँ पर लोकसभा के चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में वोटिंग करते हैं। अब कार्यकाल की बात करें तो विधानसभा का मामला क्लियर है। विधानसभा तो लोकसभा की तरह, विधानसभा लोकसभा की तरह निरंतर चलने वाला सदन नहीं है। जैसे लोकसभा निरंतर नहीं चलता, अस्थायी है, हर 5 साल बाद भंग होता है, वैसे मतलब विधानसभा लोकसभा में तो इतू सा भी अंतर नहीं, समझ गए। विधानसभा तो पूरी लोकसभा की तरह, हाँ विधान परिषद पूरी राज्यसभा की तरह नहीं है, थोड़ा बहुत एक जैसा है, थोड़ा बहुत अलग है। आम चुनाव के बाद पहली बैठक से लेकर सामान्य तौर पर इनका कार्यकाल 5 साल का होता है। जब इलेक्शन होते हैं और विधानसभा की पहली बैठक होती है, वहां से काउंटिंग स्टार्ट होती है और 5 साल तक फिर विधानसभा काम करती है। इसके बाद विधानसभा स्वतः ही विघटित या भंग हो जाती है। हालांकि आपको ये बात भी पता है कि विधानसभा को किसी भी समय 5 साल से पहले भंग किया जा सकता है और ऐसा करने का पावर है उस राज्य के राज्यपाल के पास। हालांकि राज्यपाल ऐसा मुख्यमंत्री की सलाह पर ही कर सकता है।
राष्ट्रीय आपातकाल, अब आपको ये भी बात पता होगी, मैंने आपको पढ़ा दिया है आपातकाल वाला भाग, अनुच्छेद 352 मैंने आपको पढ़ाया था। इमरजेंसी वाला चैप्टर किन किन लोगों ने नहीं देखा, नहीं देखा हो तो देख लेना। अगर आपके देश में किसी भी, अगर हमारे देश में कहीं भी किसी भी एरिया में या पूरे देश में नेशनल इमरजेंसी लग जाती है, राष्ट्रीय आपातकाल के समय अगर मान लीजिए कि चुनाव कराना संभव नहीं हो, तो संसद विधानसभा का कार्यकाल एक समय में एक साल के लिए बढ़ा सकती है। जैसे संसद अपना कार्यकाल एक बार में एक साल के लिए बढ़ा सकती है, वैसे ही संसद विधानसभाओं का कार्यकाल भी एक बार में एक साल के लिए बढ़ा सकती है। लेकिन ऐसा राष्ट्रीय आपातकाल के समय ही हो सकता है, सामान्य साधारण मामलों में नहीं। ठीक है, तो आपातकाल की अवधि के समय विधानसभा का कार्यकाल एक बार में एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। वैसे ये 5 साल का ही होता है। राज्यसभा की तरह विधान परिषद एक सतत सदन है। तो जैसे राज्यसभा एक स्थायी और परमानेंट हाउस है, वैसे ही विधान परिषद भी एक स्थायी अंग है, ये कभी भंग नहीं होता। समझ गए? विधान परिषद कभी भंग नहीं होता, स्थायी अंग है जो विघटित नहीं होता। लेकिन वही राज्यसभा वाला प्रोसीजर यहां भी फॉलो किया जाता है। 1/3 सदस्यों को प्रत्येक दूसरे साल में रिटायर कर दिया जाता है। तो 1/3, 1/3 और 1/3, 1/3 रिटायर हुए, उनकी जगह नए 1/3 आएंगे, फिर 1/3 होंगे, फिर नए आएंगे, फिर जाएंगे, फिर नए आएंगे। तो हर दूसरे साल, तो ऐसे विधान परिषद के जो सदस्य हैं उनका कार्यकाल 6 साल का हो जाता है। इस तरह एक सदस्य 6 साल के लिए सदस्य बनता है। खाली पदों को नए चुनाव और नामांकन द्वारा हर तीसरे वर्ष के प्रारंभ में भरा जाता है। अगर आपको समझना हो ना विधान परिषद का मामला या राज्यसभा का मामला, तो इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है सिग्नल। सिग्नल पे आप कभी देखना, आप सिग्नल पे तो आपका रुकना डेली होता ही होगा, तो आप देखते हो ना कि सिग्नल पे 3 तरफ से लोग रुके होते हैं और एक तरफ से ग्रीन लाइट होती है, वो लोग जा रहे होते हैं। वो लोग जाते हैं, उतने समय तक बाकी लोग खड़े रहते हैं, फिर दूसरी साइड वालों का नंबर आता है, तब तक पुराने ग्रीन वालों की तरफ जो है फिर से लोग आके खड़े हो जाते हैं, है ना। तो ये जो आप सिग्नल पे देखते हो ना कि एक साइड जाती है बाकी रुके हैं, फिर वो साइड वाले जाएंगे तो वो रुकेंगे, फिर वो जाएंगे तो वो रुकेंगे, ऐसे करके आपका नंबर पूरा सारे साइड्स के बाद में आखिर में आता है। सबसे अच्छा तरीका सिग्नल वाला, बस जैसे सिग्नल पे आप लोग देखते हो ना, वही विधान परिषद और राज्यसभा का मामला होता है।
रेड लाइट पे आपने देखा होगा कि आप कितने टाइम खड़े रहते हो। मान लीजिए कि आप जहां से जा रहे हो आपको ग्रीन लाइट में आपको मिला है मान लीजिए 15 सेकंड, लेकिन 15 सेकंड आपको रुकना नहीं पड़ेगा, रुकना ज्यादा पड़ेगा। 15 15 15 15 सबका मिला के देखो कितना हो जाएगा। तो आपको रुकना जो है रेड, इसीलिए देखो रेड लाइट का समय ज्यादा होता है और ग्रीन लाइट का कम होता है, क्योंकि जितने में आप जाते हैं उतना सबका देखना पड़ेगा फिर। ठीक है, कई लोगों को बड़ी आपत्ति होती है, ऑब्जेक्शन होता है कि ये खड़ा तो जो है 80-80 90-90 सेकंड तक, एक एक मिनट तक, 1.5-1.5 मिनट तक लोगों को खड़ा रखते हैं और निकलने के लिए मात्र 15-20 सेकंड देते हैं। तो वही दे सकते हैं। अगर वो आपको उतना ही समय निकलने के लिए देने लगे, ग्रीन लाइट के लिए देने लगे, तो फिर आपको और ज्यादा रुकना पड़ेगा। ठीक है, तो हर तीसरे वर्ष के प्रारंभ में ये पद भरे जाते हैं और सेवानिवृत्त सदस्य भी पुनर्चुनाव और दोबारा नामांकन के लिए योग्य, मतलब कोई भी व्यक्ति, ठीक है, कोई भी व्यक्ति कितनी भी बार जो है विधान परिषद का सदस्य बन सकता है, इस पर कोई बाध्यता नहीं है। अब आ जाइए योग्यताएं। कौन व्यक्ति, मैंने आपको कार्यकाल बता दिया, गठन बता दिया, सब बता दिया। कौन व्यक्ति विधानमंडल का सदस्य बन सकता है? जैसे आपका कभी लाइफ में इच्छा हो क्या होती है सबके अंदर ही अंदर कि आपको विधायक बना दे, मंत्री बना दे, तो आपको अगर विधायक बनना हो तो क्या क्या योग्यताएं होनी चाहिए ये आपको पता तो होना चाहिए। सबसे पहले तो भारत का नागरिक होना चाहिए, जो आप लोग हैं इसी एक क्वालिफिकेशन तो हम लोग बाय बर्थ लेकर पैदा हुए हैं। फिर चुनाव आयोग द्वारा अधिकृत किसी व्यक्ति के समक्ष शपथ लेनी पड़ती है, मतलब आपको जो भी नियुक्त किया गया व्यक्ति है चुनाव आयोग के द्वारा, आमतौर पर रिटर्निंग ऑफिसर जो होता है उसके सामने आपको सब जो है शपथ लेनी पड़ती है, संकल्प लेना पड़ता है कि मैं भारत के संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा रखूंगा, संप्रभुता और भारत की एकता अखंडता को अक्षुण्ण रखूंगा, ये शपथ लेनी पड़ेगी। फिर बात करते हैं एज। एज तो आपको पता ही होगी, है ना। एज तो आपको पता है कि विधानसभा के स्थान के लिए कम से कम 25 साल, कम से कम 25 साल का होना जरूरी है विधानसभा का सदस्य बनने के लिए। और यदि आप विधान परिषद के सदस्य बनना चाहें तो आपको 30 साल की आयु कम से कम होनी चाहिए। ये मामला पूरा राज्यसभा लोकसभा की तरह ही है। राज्यसभा में भी 30 साल है, लोकसभा में 25 साल है। और संसद द्वारा जो अन्य योग्यताएं अपेक्षित की जाए, जो संसद योग्यताएं आपसे मांगे या निर्धारित करे, वो भी आप में होनी चाहिए।
तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 का नाम तो आपने सुना होगा। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 के तहत संसद ने कुछ अतिरिक्त योग्यताओं का निर्धारण किया है। नंबर 1, विधान परिषद में निर्वाचित होने वाला व्यक्ति विधानसभा का निर्वाचक होने की योग्यता रखता हो और उसमें राज्यपाल द्वारा नामित होने के लिए संबंधित राज्य का निवासी होना चाहिए। तो यदि राज्यपाल किसी व्यक्ति को विधान परिषद में भेज रहा है, 1/6 का उनके पास कोटा होता है, तो राज्यपाल द्वारा जो 1/6 सदस्य भेजे जाते हैं वो उसी राज्य के, संबंधित राज्य के निवासी होने चाहिए। समझ गए? अब ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है महावीर शेखावत का कि प्रारंभिक गठन होता है तो गठन एक साथ होता है तो फिर आखिर में कैसे मैनेज होता है। तो ये वैसा ही होता है जैसे राज्यसभा का मैंने बताया था। पहली बार जब राज्यसभा में हुआ था ना, क्या हुआ था आपको पता होगा कि पहली बार राज्यसभा के सदस्यों को एक साथ चुना गया, फिर लॉटरी सिस्टम से कुछ सदस्यों को 2 साल के बाद और कुछ सदस्यों को 4 साल के बाद रिटायर किया गया। ऐसा ही विधान परिषद में भी होता। किसी राज्य में विधान परिषद का गठन जब हो गया तो फिर कुछ सदस्यों को लॉटरी सिस्टम में शुरुआत में 2 साल और 4 साल में रिटायर किया जाता है, उसके बाद फिर वो रोटेशन, वो साइकिल बन जाता है। I hope you got your answer. तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 जो है, उन्होंने क्या क्या योग्यताएं, भारत का नागरिक होना चाहिए, जन्म से हो चाहे बाद में बने उससे फर्क नहीं पड़ता। भारत का नागरिक अगर आप जन्म से तो अच्छी बात है, या अगर बाद में बने तो भी बन सकते हैं, योग्यता है। आ गया समझ में सभी को? अब क्या क्या योग्यता है, जैसे मैंने बोला कि अगर विधान परिषद में कोई व्यक्ति जा रहा है तो उसे विधानसभा का सदस्य होने की योग्यता होनी चाहिए, और अगर राज्यपाल उसको मनोनीत कर रहा है, नियुक्त कर रहा है, तो उसे उस राज्य का निवासी भी होना चाहिए। विधानसभा सदस्य बनने वाला व्यक्ति संबंधित राज्य के निर्वाचन क्षेत्र में मतदाता भी होना चाहिए। मतलब आप किसी राज्य में विधानसभा का चुनाव लड़ना चाहते हैं, उस राज्य की विधानसभा का सदस्य बनना चाहते हैं, तो आपका उस राज्य में पंजीकृत मतदाता होना जरूरी है। किसी दूसरे राज्य में अगर कोई व्यक्ति मतदाता के रूप में पंजीकृत है तो वो विधानसभा का चुनाव दूसरे राज्य में नहीं लड़ सकता।
अनुसूचित जाति जनजाति का सदस्य होना चाहिए। यदि वो अनुसूचित जाति जनजाति की सीट के लिए चुनाव लड़ता है तो स्वाभाविक सी बात है, जो सीटें जाति और जनजाति के लिए आरक्षित है वहां पर जाति जनजाति के अलावा कोई और व्यक्ति नहीं लड़ सकता। यद्यपि अनुसूचित जाति जनजाति के सदस्य किसी भी सीट से चुनाव लड़ सकता है, यह भी आपको पता होगा। जो सीट जिस क्षेत्र में उसका नाम पंजीकृत होगा वहां से चुनाव लड़ सकता है, बिल्कुल लड़ सकता है। उस राज्य में कहीं से भी लड़ सकता है, भले ही आप जिस क्षेत्र में मतदाता हो वहीं से लड़ना चाहो तो वहां से भी लड़ सकते हो, ऐसा कुछ नहीं। लेकिन हाँ, एक बात जो मैं आपको बता रहा था कि जाति जनजाति के लोग कहीं से भी लड़ सकते हैं, आरक्षित सीटों भी से भी और अनारक्षित सीटों से भी। अब आती है अयोग्यता है। कौन व्यक्ति अयोग्य माना जाएगा विधानसभा के, विधान परिषद के सदस्य होने से? यदि कोई व्यक्ति केंद्र या राज्य सरकार के तहत किसी लाभ के पद पर हो, ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि अगर कोई व्यक्ति किसी भी जगह पर केंद्र या राज्य सरकार के तहत लाभ के पद पर है तो वो सदस्य नहीं बन सकता। यदि वह विकृत चित्त है और सक्षम न्यायालय की ऐसी घोषणा विद्यमान है, तो मान लो कि कोई व्यक्ति जैसे प्रोफेसर है, ठीक है, अब वो प्रोफेसर है, गवर्नमेंट सर्वेंट है, अच्छी सैलरी मिलती है और उसे विधानसभा का चुनाव लड़ना है, सदस्य बनना है, तो चुनाव लड़ने के पहले तो सीट खाली नहीं करनी पड़ती, पर मान लीजिए कि आप चुनाव लड़े और आप जीत गए, तो फिर आपको अपने प्रोफेसर वाला पद छोड़ना पड़ेगा, नौकरी को छोड़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई व्यक्ति एक साथ विधानमंडल का सदस्य भी हो जाए और सरकार की नौकरी भी कर ले। या फिर न्यायालय ने ऐसी घोषणा की है कि यह आदमी दिमाग से पागल है, विकृत चित्त है, ठीक है, तो नहीं बन सकता। दिवालिया हो, बैंकरप्ट हो, ठीक है। यदि भारत का नागरिक ना हो, तो अगर भारत का नागरिक नहीं है तो फिर वो योग्य ही नहीं है। या विदेश में कहीं नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित कर ली हो, कई लोग करते हैं ऐसा कि भारत के बाहर भी देशों में नागरिकताएं ले लेते हैं, तो अगर ऐसा किया है तो आप नहीं कर सकते। या किसी विदेशी राज्य के प्रति निष्ठा या अनुशक्ति को स्वीकार किया, या संसद द्वारा निर्मित किसी कानून या उसके अधीन वह अयोग्य करार दिया गया है, तो ये संसद के द्वारा तय की गई, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम के द्वारा तय की गई अयोग्यता। इसके अलावा कुछ और अयोग्यताएं भी है जो निर्धारित की गई है, जैसे चुनाव में किसी प्रकार के भ्रष्ट आचरण या चुनावी अपराध का दोषी नहीं पाया गया हो। अगर कोई व्यक्ति भ्रष्ट आचरण या चुनाव में अपराध का दोषी पाया जाएगा तो वो सदस्य नहीं बन सकता। उसे किसी ऐसे अपराध के लिए दोषी नहीं ठहराया गया हो जिसके लिए 2 या 2 से ज्यादा साल की सजा उसको मिली हो। यदि किसी व्यक्ति को किसी अपराध में 2 या 2 से ज्यादा साल की, ये 2 वाला आंकड़ा याद रखिएगा, दो या दो से ज्यादा समय की, वर्ष की, साल की सजा अगर मिली है तो फिर वो व्यक्ति योग्य नहीं होता। लेकिन किसी व्यक्ति का किसी निरोधात्मक कानून के अंतर्गत निरोध करना अयोग्यता नहीं माना जाता। निर्धारित समय सीमा के अंदर चुनावी खर्च का ब्यौरा या विवरण नहीं दे पाया हो। अगर कोई व्यक्ति निर्धारित समय सीमा के अंदर अपने चुनावी खर्च का ब्यौरा, क्योंकि आपको पता है हर व्यक्ति को जो भारत में चुनाव लड़ रहा है, चाहे लोकसभा चाहे विधानसभा का चुनाव में जो प्रचार में खर्चा होता है उस खर्च का एक एक रुपए का हिसाब निर्वाचन आयोग को देना पड़ता है समय सीमा के अंदर। ये इसलिए किया गया है ताकि व्यक्ति धन के बल पर खूब सारा पैसा मनमर्जी का खर्चा करके जीत नहीं जाए या अपनी तरफ माहौल नहीं बना ले। हालांकि ऐसा होता नहीं, आपको पता है कि बहुत सारे लोग धांधली करके खूब सारा पैसा जितना खर्चा करते उतना बताते नहीं है, पर ब्यौरा देना जरूरी है चुनावी खर्च का कि हमने इस पूरे चुनाव में कितना खर्चा किया है। फिर भ्रष्टाचार अथवा सरकार के प्रति विश्वासघात के कारण अगर किसी व्यक्ति को सरकारी सेवा से बर्खास्त किया गया है, हटाया गया है, है ना, अगर किसी व्यक्ति को सरकारी सेवा से भ्रष्टाचार के कारण या किसी सरकार के साथ धोखाधड़ी के कारण किसी भी तरीके कारण से हटाया है, वो नहीं बन सकता सदस्य। अगर उसे किसी विभिन्न समूहों के बीच वैमनस्य बढ़ाने अथवा घूसखोरी के अपराध में दोषी ठहराया गया है तो ऐसा व्यक्ति नहीं बन सकता सदस्य, दोषी नहीं ठहराया जाना चाहिए। अस्पृश्यता, जिसे भारत के संविधान में अनुच्छेद 17 में कहा गया अनटचेबिलिटी वाला मामला, दहेज प्रथा, सती प्रथा आदि जैसी किसी सामाजिक अपराध में अगर पाया गया संलिप्त कि अगर उसने दहेज प्रथा का कोई मामला उसके ऊपर है या सिद्ध हुआ है, सती प्रथा का या अस्पृश्यता, अनटचेबिलिटी, छुआछूत का ऐसा कोई भी, तो उसके लिए अगर उसको दंडित किया गया है तो वो व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ सकता। तो ये कुछ अयोग्यताएं हैं, कौन व्यक्ति भारत में विधानमंडल का सदस्य नहीं बन सकता। और उसके बाद भी अगर कोई प्रश्न उठे, कोई क्वेश्चन यदि उठे किसी सदस्य की योग्यता अयोग्यता को लेकर, तो उस पर अंतिम निर्णय फिर होता है राज्यपाल का। किसका होगा अंतिम निर्णय? फिर उस पर राज्यपाल का होता है। हालांकि राज्यपाल इस मामले में चुनाव आयोग की सलाह से काम करता है। ये वैसा ही है जैसे मैंने आपको केंद्र में बताया था कि केंद्र में राष्ट्रपति जो है वो चुनाव आयोग की सलाह पर संसद के सदस्यों की योग्यता अयोग्यता पर प्रश्न पर विचार करते हैं, निर्णय करते हैं। वैसे ही राज्यपाल भी चुनाव आयोग की सलाह पर किसी राज्य में विधानमंडल के सदस्यों की योग्यता और अयोग्यता पर निर्णय लेते हैं। आ गया समझ में?
अब दल बदल के आधार पर भी अयोग्यता, देखो अगर कोई व्यक्ति दल बदल कानून के तहत, अब आपको पता है ना कि मैंने कल भी बोला था 10वीं अनुसूची जोड़ी गई थी और भारत में 1985 में, ठीक है, 52वें संविधान संशोधन के द्वारा दल बदल को क्या किया गया था, अवैध ठहराया गया था। और अगर कोई व्यक्ति दल बदल के लिए दोषी ठहराया जाता है तो फिर वो व्यक्ति अयोग्य हो जाता है सदस्यता के लिए। तो संविधान में ऐसा कहा गया है कि यदि कोई व्यक्ति 10वीं अनुसूची के जो उपबंध है दल बदल वाले, उनके अंतर्गत दल परिवर्तन के आधार पर अयोग्य होता है तो राज्य विधानमंडल के किसी भी सदन के लिए वो फिर योग्य नहीं रहेगा, फिर वो अयोग्य हो जाएगा। 10वीं अनुसूची के तहत यदि अयोग्यता का मामला उठता है तो फिर आपको पता है कि इस मामले में राज्यपाल निर्णय नहीं करता। अगर कोई मामला दल बदल के तहत उठाए कि सदस्य योग्य है कि अयोग्य है, इस मामले में विधानसभा में विधानसभा का अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, विधानसभा का जो अध्यक्ष है, और विधान परिषद में विधान परिषद का सभापति, इनके द्वारा फैसला किया जाएगा, फिर राज्यपाल के द्वारा फैसला नहीं किया जाएगा। और आपको यह भी पता होगा सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि इसकी न्यायिक समीक्षा, इसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। विधान परिषद और विधानसभा के पीठासीन अधिकारियों के निर्णय का जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। आ गया समझ में? चलिए, तो ये हो गया भारत में विधानमंडल के सदस्य कौन बन सकते हैं, नहीं बन सकते हैं, उनकी योग्यता, अयोग्यता, निर्वाचन, गठन, संरचना, सब कुछ जो आपको पता होना चाहिए। अगर आपको सेशन अच्छा लगे तो लाइक करिए, इसको लाइक करिए, भूलिए नहीं लाइक करने से, जाते जाते लाइक करते जाइए। और डेली ये सेशन 12 बजे होता है। मैंने फिर आपको बताया कि ठीक 29 तारीख को 12 बजे, 11 बजे होगा, 29 तारीख को 11 या 12 बजे आपका हिस्ट्री के PYQs का सेशन होगा, जिसका आप बहुत देर से वेट कर रहे हैं। अभी तक हमारा हिस्ट्री का PYQ नहीं हुआ है। तो यूपीएससी में इतिहास और कला संस्कृति से आए हुए प्रश्न और उन प्रश्नों का जो विश्लेषण है वो मैं आपको करवाऊंगा। कब? 29 तारीख को, 29 मई को। डेट नोट करिए, 29 ऑफ मई, 29 मई, समय होगा 12 बजे, ठीक है। 29 मई संडे है, उस दिन रविवार को 12 बजे हम लोग हिस्ट्री के PYQs करने वाले हैं।
तो जाते जाते सेशन को लाइक करिए, अच्छा लगे तो शेयर करिए, कमेंट में फीडबैक दीजिए। And this is my referral code guys, CKLIVE। जब भी जो भी अनअकैडमी का Subscription आप लेना चाहें तो इस रेफरल कोड को अप्लाई कीजिए, इसको यूज कीजिए। इसको यूज करके अप्लाई करके आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट अनअकैडमी से मिलेगा और आप जो है अपना Subscription लेकर पूरे इंडिया के जो बेस्ट एडुकेटर्स हैं उनके साथ घर बैठे सारे टीचर से पढ़ सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस के साथ, प्री मेंस इंटरव्यू सबके लिए। तो ये रहा रेफरल कोड, इसको यूज कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले सेशन में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, let's crack it.